हेलो एवरीवन, मेरा नाम है RENU KAUSHIK। तो गाइज़ कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइज़ जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमने अपनी रिसर्च जो मेरी सीरीज़ चल रही थी उसके मैंने बहुत सारे टॉपिक्स आपको कवर करा दिए हैं, वन लाइनर के थ्रू भी और थोड़ी डेप्थ में भी मैंने बहुत सारे टॉपिक्स को कवर कराने की कोशिश करी है। मेरे कुछ टॉपिक्स बचते हैं जिनको मैं थोड़ा सा, जो मेरी नेक्स्ट सीरीज़ आ, आ गई है जो वो है हमारी Indian logic की। आज से जो मैंने स्टार्ट की है मेरी सीरीज़ है आपकी Indian logic की, और उसके अंदर भी जो है छोटे छोटे वीडियोज़ के थ्रू मैं आपको यहाँ पर आपको जैसे मैंने रिसर्च के छोटे छोटे वीडियोज़ के थ्रू आपको बहुत सारी जो आपकी अंडरस्टैंडिंग बनाने की कोशिश करी है, ऐसे ही इस टॉपिक के अंदर भी मैं आपकी अंडरस्टैंडिंग बनाने की कोशिश पूरी करूंगी। तो चलते हैं आज के टॉपिक के ऊपर। आज का जो टॉपिक है वो है हमारा pramana सोर्स ऑफ नॉलेज के ऊपर, कि जो हमारे सिक्स सोर्सेज ऑफ सिक्स जो हमारे प्रमाणाज हैं उनके ऊपर मैं छोटी छोटी वीडियोस लेकर के आऊँगी। और नेक्स्ट जो मेरी वीडियोस होगी वो कुछ क्वेश्चंस के थ्रू भी मैं यहाँ पर कोशिश करूँगी कि कुछ क्वेश्चंस के थ्रू भी आपको थोड़ी बहुत जो है वो अंडरस्टैंडिंग आपकी बनाने की कोशिश की जाए। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हमारा pramana सोर्स ऑफ नॉलेज, जिसके अंदर हम बात करते हैं सिक्स मीन्स ऑफ नॉलेज की, कि जो छः वैलिड मीन्स होते हैं नॉलेज को पाने के, कि छः तरीके होते हैं नॉलेज को पाने के अकॉर्डिंग टू Indian logic ये कहा जाता है। सबसे पहला हमारा है आपका pratyksha, जिसके अंदर हम बोलते हैं परसेप्शन, कि किसी चीज़ को हमारी एबिलिटी किसी चीज़ को समझने की एक तरीके से अंडरस्टैंड करने की। उसके बाद बात करते हैं अनुमाना। अनुमाना का मतलब क्या होता है, एक तरीके से प्रिडिक्शन लगाना या इन्फ्रेंस, किसी कंक्लूजन के बेस पर आप, या हम बोल सकते हैं किसी चीज़ को रिलेट करके आप जब क्या करते हो नॉलेज को गेट करते हो। उपमाना का मतलब क्या होता है, आप कंपेयर करते हो दो चीज़ों के, दो चीज़ों के बेस, दो चीज़ों को, तो उनसे जो आपको नॉलेज मिलती है वो आपकी किसके अंदर आएगी, उपमाना के अंदर। अर्थापत्ति का मतलब क्या है, जब आप किसी चीज़ को अज्यूम करते हो तो उसके बेस पर जो आपको नॉलेज मिलती है वो। अनुपलब्धि का मतलब नॉन एप्रीहेंशन, किसी चीज़ का नहीं होने से भी आपको नॉलेज मिलती है। शब्दा का मतलब क्या है, वर्बल टेस्टिमनी के मतलब वर्ड्स के थ्रू, या वो ओरल हो या वो रिटर्न हो, उनके थ्रू भी जो आपको नॉलेज मिलती है वो आपके किसके अंदर आती है, आपके सिक्स सोर्सेज ऑफ नॉलेज के अंदर आती है। उसके बाद हम बात करते हैं हमारा सबसे पहला जो प्रमाण है हमारा वो है हमारा pratyksha pramana, जिसको हम बोलते हैं परसेप्शन। देखिए परसेप्शन का मतलब क्या होता है, अग-, अगर मैं बात करती हूँ परसेप्शन की, तो परसेप्शन का मतलब होता है किसी चीज़ को समझना, एक तरीके से एबिलिटी टू अंडरस्टैंड समथिंग, या किसी चीज़ को लेकर के हमारा व्यू पॉइंट क्या है, ओपिनियन क्या है, हमारा वे क्या है, उसको हम क्या बोलते हैं, परसेप्शन बोलते हैं। ठीक है, अकॉर्डिंग टू uh, pratyksha pramana ये कहा जाता है कि जो हमारे परसेप्शन है वो दो तरीके का होता है, एक हमारा होता है डायरेक्ट परसेप्शन, एक होता है हमारा इनडायरेक्ट परसेप्शन। ठीक है, देखिए डायरेक्ट परसेप्शन का मतलब क्या होता है। डायरेक्ट परसेप्शन का मतलब होता है कि जब आपको नॉलेज मिल रही होती है आपकी सेंसेस के थ्रू, मतलब कि सेंसेस के थ्रू किसी चीज़ को जानना या समझना कि हमें जो भी नॉलेज मिल रही है वो हमें किससे मिल रही है, वो हमारी जो सेंसेस हैं जब वो किसी ऑब्जेक्ट के डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आ रही हैं तो उससे जो हमें नॉलेज मिल रही है ना वो हमारी क्या है, डायरेक्ट परसेप्शन। और इस डायरेक्ट परसेप्शन से मिलने वाली नॉलेज को हम क्या बोलते हैं, अनुभव। सिंपल सी बात है, एक्सपीरियंस को हम क्या बोलते हैं हिंदी में, हम बोलते हैं अनुभव। ठीक है, तो अगर आपसे क्वेश्चन में पूछ लिया जाए कि अनुभव से जो नॉलेज आपको मिल रही है, एक्सपीरियंस से जो आपको नॉलेज मिल रही है, तो वो कौन से परसेप्शन के अंदर आएगी, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट। तो आपको याद रखना है कि pratyksha pramana के अंदर वो कौन सा परसेप्शन है आपका, डायरेक्ट परसेप्शन होगा। वहीं पर सेकंड हमारे बात करते हैं इनडायरेक्ट परसेप्शन। देखिए इनडायरेक्ट परसेप्शन का मतलब क्या होता है, इनडायरेक्ट परसेप्शन का मतलब होता है जब आपको नॉलेज या अंडरस्टैंडिंग मिल रही होती है किसके थ्रू, आपकी मेमोरी के थ्रू।
इसको हम बोलते हैं स्मृति, ठीक है। क्या बोलते हैं? स्मृति, मतलब एक तरीके से हमारी याद, रिकॉलिंग जो हमारी होती है ना, उसके थ्रू जो हमें नॉलेज मिल रही होती है, इसको हम क्या बोलते हैं? डायरेक्ट और इमीडिएट कॉग्निशन। यहाँ वर्ड आया इमीडिएट। इमीडिएट का मतलब क्या होता है? देखिए जब भी हम बात करेंगे ना, इन दो वर्ड आपको याद रखने हैं, एक होता है आपका इमीडिएट, एक होता है आपका मीडिएट, ठीक है। मीडिएट का मतलब क्या होता है? मीडिएट का मतलब होता है जब आपको चीज, जब आपको नॉलेज मिल रही होती है किसी दूसरी चीज़ के थ्रू, उसको बोलते हैं मीडिएट नॉलेज। इमीडिएट नॉलेज का मतलब क्या होता है? जब आपको नॉलेज मिलती होती है किसी चीज़ के डायरेक्टली जो आपको नॉलेज मिल रही होती है उसको बोलते हैं इमीडिएट नॉलेज। तो डायरेक्ट क्वेश्चन जो बनता है ना प्रत्यक्ष प्रमाण से, वो आपको याद रखना है। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछ लिया जाए कि डायरेक्ट और इमीडिएट कॉग्निशन के थ्रू अगर आपको नॉलेज मिल रही है तो आपको याद रखना है कि वो कौन सा प्रमाण है, वो आपका प्रत्यक्ष प्रमाण की बात की जा रही है। क्यों? क्योंकि आपको याद रखना होगा कि immediate cognition, immediate cognition, cognition का मतलब क्या होता है? कॉग्निशन का मतलब होता है ability to recall something, recall करना किसी चीज़ को, मेमोराइज करना किसी चीज़ को, अंडरस्टैंड करना किसी चीज़ को, ठीक है। तो आपकी स्मृति के थ्रू जब आपको नॉलेज मिल रही होती है, इसको एक एग्जांपल से समझते हैं कैसे। फॉर एग्जांपल मान लीजिए मैंने एक ऑब्जेक्ट देख रखा है, वो है एप्पल, ठीक है। मैं एप्पल, मैंने एप्पल को देखा हुआ है, ठीक है, मुझे पता है एप्पल कैसा दिखता है। लेकिन जब भी अगर मान लीजिए कोई पर्सन है वो मेरे सामने बात करेगा किसी राउंड राउंड चीज़ की, सर्कल जैसी किसी चीज़ की, फिर वो कहता है कि वो रेड कलर की है, तो सिंपल सी बात है मेरे दिमाग में डेफिनेटली क्या आएगा, एक साथ डायरेक्ट मेरे साथ मेरे दिमाग में क्या आ जाएगा, एप्पल की शेप आ जाएगी। तो ये क्या है, ये रिकॉलिंग के थ्रू ही तो हमें नॉलेज, हमें नॉलेज मिल रही है किसके थ्रू, हमारी रिकॉलिंग के थ्रू, हमारी माइंड के थ्रू जो हमें नॉलेज मिलती है हमारी किसके अंदर आती है, इनडायरेक्ट परसेप्शन के अंदर आती है। उसके बाद हम बात करते हैं डायरेक्ट परसेप्शन। देखिए क्वेश्चन यहाँ से भी बनता है क्या कि डायरेक्ट परसेप्शन क्या है। डायरेक्ट परसेप्शन का मतलब है कि डायरेक्ट परसेप्शन आपका कितने तरीके का होता है, दो तरीके का, इंटरनल और एक्सटर्नल। देखिए इंटरनल परसेप्शन का मतलब क्या है, इंटरनल परसेप्शन का मतलब क्या है कि जब आपको नॉलेज मिल रही होती है डायरेक्ट और immediate cognition of pain, pleasure, love and hate. कहने का मतलब सिंपल है क्या, मान लीजिए कोई भी ऐसी चीज़ जो आपकी यादों में है, जिससे आपको कोई मतलब सिंपल सी बात है कि जब भी आपको नॉलेज मिल रही होती है किसी पेन से, किसी खुशी से, किसी प्लेजर से, ठीक है, किसी एक तरीके से हेट से, किसी एंगर से, तो वो क्या है, वो आपका इंटरनल परसेप्शन है, लेकिन कैसा, डायरेक्ट और इमीडिएट कॉग्निशन के थ्रू आपको नॉलेज मिल रही है। मतलब कि आपको नॉलेज किसके थ्रू मिल रही है, आपके माइंड के थ्रू, ठीक है। आपको एक तरीके से जो आपके इमोशंस हैं, उन जो आपकी फीलिंग्स हैं, ठीक है, वो आपको जो नॉलेज प्रोवाइड कर रही होती हैं वो किसके थ्रू प्रोवाइड कर रही हैं, आपके माइंड के थ्रू तो प्रोवाइड करती हैं। तो वो क्या है, आपका इंटरनल परसेप्शन है। एक्सटर्नल परसेप्शन का मतलब क्या है, एक्सटर्नल परसेप्शन का मतलब है जब आपको यूज़ कर रहे हो अपनी सेंसेस का, मतलब कि जैसे नाक का यूज़ कर रहे हो आप स्मेल करने के लिए, स्किन का यूज़ कर रहे हो आप टच करने के लिए, आईज़ का यूज़ कर रहे हो किसी चीज़ को देखने के लिए, ईयर्स का यूज़ कर रहे हो साउंड को सुनने के लिए, टंग का यूज़ कर रहे हो टेस्ट करने के लिए, ठीक है। तो एक चीज़ है जो आपके अंदर है, मतलब कि वो क्या है, वो माइंड है। वो माइंड आपको क्या करता है, एक तरीके से डायरेक्ट आपको किसी चीज़ के लिए कमांड करता है। आपके इमोशंस जो किसी चीज़ को लेकर के आपके जो इमोशंस छलकते हैं वो क्या है, वो आपका क्या है, एक तरीके से इंटरनल परसेप्शन है, ठीक है। वहीं एक्सटर्नल परसेप्शन की मैं बात करूँ तो एक्सटर्नल परसेप्शन आपका क्या होगा, एक्सटर्नल परसेप्शन आपका होगा कि आप जब सेंसेस का यूज़ कर रही हैं अपने, ठीक है, किसी चीज़ को डायरेक्ट देख कर आप जो नॉलेज ले रही हैं वो क्या होगा आपका एक्सटर्नल सोर्सेज। तो क्वेश्चन यहाँ से भी बन सकता है कि अगर मैं बात करती हूँ कि डायरेक्ट परसेप्शन आपका कितने तरीके का होता है, तो आपको डायरेक्ट आपको पता होना चाहिए कि डायरेक्ट परसेप्शन मेरा दो तरीके का होता है, एक होता है इंटरनल, एक होता है एक्सटर्नल। इंटरनल मतलब कि मेरे माइंड की बात की जा रही है और एक्सटर्नल मतलब मेरे सेंसेस की बात की जा रही है। सिंपल, आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। लेकिन देखिए बात की जाती है कि जो हमारा valid source of valid source of knowledge बोला गया है ना, या वैलिड मीन्स ऑफ नॉलेज हमारा जो बोला गया है प्रत्यक्ष प्रमाण, इसके अंदर एक चीज़ एक चीज़ बोली जाती है क्या कि जो हमारी कर्मेंद्रियां हैं, मतलब कि जो हमारी सेंसेस है ना, खाली वो हमें हर चीज़ का ओवरऑल नॉलेज प्रोवाइड नहीं कर सकते कि खाली सेंसेस से जो चीज़ हमें दिख रही है, हम ये नहीं कह सकते जो चीज़ हमें दिख रही है वो सच है, ठीक है। तो knowledge through direct perception is clear but scope limited, क्योंकि इस, लेकिन इसका जो स्कोप है ना वो क्या है, वो लिमिटेड है। क्यों? क्योंकि वो हमारा ज़रूरी नहीं है कि वो हमारा सच हो। जो भी चीज़ हमें दिख रही है ज़रूरी नहीं है कि वो सच हो, वो गलत भी हो सकती है, वो झूठ भी हो सकता है, ठीक है। तो इसलिए जो हमें इससे नॉलेज मिलती है वो कैसी नॉलेज मिलती है, लिमिटेड नॉलेज मिलती है। जैसे मैं बोल सकती हूँ कि मान लीजिए अगर मैं कहती हूँ कि जो, सर, जो हमें जो हमें क्या लगता है, हमारा परसेप्शन क्या है, हमारा हमारा परसेप्शन है कि जो सूरज है वो क्या होता है, राइज होता है, मतलब कि उगता है, ठीक है। लेकिन अगर मैं ट्रुथ के पीछे जाऊं, अगर मैं ट्रुथ देखूं तो क्या है ट्रुथ, क्या है ट्रुथ ये है कि सूरज तो कभी उगता ही नहीं है, क्योंकि वो कभी छिपता ही नहीं है, तो वो उगेगा कहाँ से, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब ये है कि जो हमें डायरेक्ट परसेप्शन जो नॉलेज मिलती है या हमारा जो परसेप्शन प्रमाण है या प्रत्यक्ष जो प्रमाण है वो हमें पूरी नॉलेज प्रोवाइड नहीं करता है। हमें इसके लिए हमें ज़रूरी है हमारे बाकी जो प्रमाण है उनको भी देखना। तो हमेशा हमारी एक चीज़, हमेशा एक चीज़ याद रखिएगा, जब भी हम बात करते हैं ना हमारे इन प्रमाणाज की, जो हमारे सिक्स वैलिड जो हमारे मेन दिए गए हैं या नॉलेज जो सोर्सेज हमें दिए गए हैं, तो ये हमारे क्या हैं, ये हमारे वो सोर्स, वो वैलिड मीन्स ऑफ नॉलेज हैं जिनको हम जाने अनजाने में अपनी डेली रूटीन लाइफ के अंदर क्या करते हैं, यूज़ करते हैं, ठीक है। तो आई होप ये आपको यहाँ पर क्लियर हो गया होगा गाइज। और ऐसे ही छोटी छोटी वीडियोज़ के थ्रू मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगी। नेक्स्ट जो मेरा आएगा वो मेरा आएगा अपना सेकंड जो हमारा प्रमाणा है उसके ऊपर। तो छोटी छोटी वीडियोज़ के थ्रू मैं कोशिश करूँगी कि Indian logic को भी मैं वन लाइनर के थ्रू आपको कंप्लीट कराऊँ। Thank you so much guys.